cervical cancer यानी बच्चेदानी के मुंह का कैंसर। ये कैंसर ज़्यादातर महिलाओं में 30 से 60 साल के लेडीज़ में होता है। ये महिलाओं में होने वाला दूसरा बड़ा कैंसर है। पहला होता है ब्रेस्ट कैंसर और दूसरा है cervical cancer. हर साल में एक लाख से ज़्यादा महिला इस बीमारी का शिकार होती है और साठ हज़ार से ज़्यादातर महिलाओं की मृत्यु हो जाती है। हर सात मिनट में cervical cancer से एक महिला की मृत्यु हो जाती है। ये कैंसर बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता है। ये कैंसर ज़्यादातर वायरल इन्फेक्शन जिसको HPV कहते हैं और एक ये वायरस ही होता है। और दूसरा होता है जब किसी महिला के मल्टीपल रिलेशन होते हैं, मतलब बहुत सारे लोगों के साथ रिलेशन होते हैं या फिर उनके हस्बैंड के बहुत सारे रिलेशंस होते हैं, ऐसी केस में ये बीमारी हो जाती है। इसी के साथ जो महिला हाइजीन मेंटेन नहीं करती, साफ़ सफाई नहीं करती, उन महिला में इसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसी के साथ जो फिजिकल रिलेशन के लिए उनकी जो एज होती है बहुत ही कम एज में रिलेशन बनाना स्टार्ट कर देते हैं, इनको भी सबसे ज़्यादा रिस्क होता है। इसी के साथ जो महिला स्मोक करती है और जिस महिला को एचआईवी या फिर एड्स है, ऐसे महिलाओं में इसके चांसेस बहुत ज़्यादा होता है। cervical cancer के कुछ टेस्ट होते हैं जिसके हेल्थ पे पता लगाया जा सकता है कि हमें कैंसर है या नहीं। सबसे पहला होता है Pap स्मीयर। ये टेस्ट बहुत ही साधारण टेस्ट होता है। बच्चेदानी से पानी का चेकअप किया जाता है और उसमें चेक करते हैं कि कोई ख़राब सेल्स तो नहीं दिख रहे हैं। इसी के साथ दूसरा टेस्ट होता है जिसे कोलोस्कोपी कहते हैं। ये टेस्ट में बच्चेदानी के दूरबीन से जांच की जाती है और चेक किया जाता है कि उसमें कोई ऐसा एरिया है जो वहाँ पे कैंसर के लिए बन रहा है या नहीं। अगर वहाँ पे कोई एरिया ऐसा बन रहा है तो वहाँ पे बायोप्सी करते हैं। cervical cancer के कुछ इंपॉर्टेंट लक्षण होते हैं जिसकी हेल्प से आप पता कर सकते हो कि हमें कैंसर, cervical cancer है या नहीं। तो सबसे पहला होता है जब हर महीने में माहवारी आती है, लेकिन वो माहवारी आप पहले के माहवारी से अलग है, बहुत ही अलग है। जैसे कि मान लो पहले आपको दो पैड लगते थे और अभी आपको चार से पाँच पाँच पैड लग रहे हैं और जो ब्लीडिंग है वो बहुत ज़्यादा हैवी है। इसके बाद इसी के साथ कोई महिला मोनोपॉज में चली गई है, यानी उनका पीरियड पहले बंद हो गया था लेकिन अभी फिर से ब्लीडिंग शुरू हो गई है, या फिर उनको अलग प्राइवेट प्राइवेट पार्ट से बहुत ही गंदा और बदबूदार पानी आ रहा है, अलग कलर का पानी आ रहा है, यूरिन पास करते वक्त बहुत ज़्यादा ब्लड आ रहा है, फिज़िकल रिलेशन बनाने के बाद अगर खून आ रहा है, फिज़िकल रिलेशन बनाने के दौरान दर्द हो रहा है, वेजिनल डिस्चार्ज हो रहा है, ये सारे अर्ली सिम्टम्स होते हैं जिसकी हेल्प से आप तुरंत अपना इलाज करा सकते हो।
जब टेस्ट से पता लग जाता है जो सेल्स है वो सर्वाइकल के हैं तो डॉक्टर सीटी स्कैन और एमआरआई करवाते हैं और कुछ ब्लड टेस्ट भी करवाते हैं और एक्सरे करवाते हैं। सर्वाइकल कैंसर के चार स्टेज होते हैं। पहली स्टेज में कैंसर बच्चेदानी तक ही रहता है, लेकिन जो दूसरी स्टेज होता है वो उसके आसपास की जगह में चिपकना स्टार्ट हो जाता है। तीसरे स्टेज में वो ऊपर तक पहुंच जाता है और वो जो लैट्रिन की जगह होती है उस रास्ते से जाना शुरू कर देता है। चौथे स्टेज में वो सबसे लास्ट स्टेज होती है जहाँ की वो पूरे बॉडी में फैल जाता है, उसके जो टिश्यूज़ होते हैं वो पूरे बॉडी में फैल जाते हैं।